हेलो दोस्तों, RozgarHind में आपका स्वागत है। मैं हूं रिजवान और आज उन सभी लोगों के लिए बहुत ही बुरी खबर है, बहुत ही बैड न्यूज़ है जो Indian Government ने अनाउंस की है, जो यूएई से इंडिया आ गए थे और इंडिया में लॉकडाउन में फंस गए थे और उसके बाद में दुबई वापस नहीं जा पाए क्योंकि फ़्लाइट्स जो है वो अभी तक इंटरनेशनल फ़्लाइट्स स्टार्ट नहीं हुई हैं और बहुत सारे लोगों का VISA भी एक्सपायर हो गया है। लेकिन दुबई ने कुछ खुशखबरी भी दी थी इंडिया की वजह से, वो खुशखबरी जो है कहीं ना कहीं सैड न्यूज़ में चेंज हो गई है। मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। और अभी मैं आपको बता दूं कि VANDE BHARAT MISSION 3 भी स्टार्ट हो चुका है। 10 जून से लेके 1 जुलाई तक लगातार फ़्लाइट्स जाएंगी। 300 फ़्लाइट्स स्केड्यूल हुई हैं और ये सभी जो है कनाडा भी है, यूएस भी है, ऑस्ट्रेलिया के लिए भी है और सिंगापुर और अलग-अलग कंट्रीज़ के लिए ये फ़्लाइट जो है यूरोपियन कंट्रीज़ के लिए भी स्टार्ट की गई हैं और गल्फ़ कंट्रीज़ के लिए भी। तो वहाँ जितने लोग भी हैं वो अपना रजिस्ट्रेशन वगैरह करा लें। अब मैं आपको बताता हूँ कि यूएई ने बहुत बड़ी खुशखबरी दी थी और वो खुशखबरी ये थी कि जैसे कि आपको पता है कि इंडिया में बहुत सारे लोग आ गए थे और उनका एक VISA की वैलिडिटी होती है, जो वैलिडिटी के अंदर अंदर उनको यूएई में वापस जाना पड़ता है और नहीं तो उनका VISA एक्सपायर हो जाता है। तो फाइनली जैसा कि आपको पता है कि अभी लॉकडाउन की वजह से बहुत सारी कंट्रीज़ ने जो है यहाँ पे इंटरनेशनल फ़्लाइट्स बंद कर दी हैं, जिसकी वजह से लोग जा नहीं पाए हैं। बहुत सारी कंट्रीज़ ने जो है VISA के लिए रिलैक्सेशन दिया है, जैसे कि अभी कुवैत ने भी ये अनाउंसमेंट किया कि अगर आप वहाँ नहीं है, कुवैत में नहीं है, बाहर हैं, तो उन्होंने 6 महीने का जो VISA था उसको बढ़ा के 1 साल कर दिया। मतलब कहने का कि अगर आपका VISA एक्सपायर होता है तो आप जो है 1 साल तक उस VISA में ट्रैवल कर सकते हैं। इसी तरह से UAE, UAE ने भी किया है। यूएई ने भी ये रिलैक्सेशन दिया था कि अगर आपका VISA एक्सपायर हो जाता है तो आपको December 2020 तक ये जाने की परमिशन थी दुबई कि आप December 2020 तक यूएई जा सकते हैं, फ़्लाइट कर सकते हैं। लेकिन इसी बीच में ministry of home affairs India ने नया रूल पारित किया है कि अगर आपके VISA में 3 महीने की वैलिडिटी नहीं है और इनवैलिड हो गया है VISA या एक्सपायर हो गया है VISA, तो आप उस VISA में ट्रैवल नहीं कर सकते हैं। और ये बहुत ही ज़्यादा दुखद न्यूज़ है, इसलिए कि बहुत ज़्यादा लोग जो है जो इंडिया में आ गए हैं। मैंने बहुत सारे रिव्यूज़ भी पढ़े और बहुत सारे फीडबैक भी पढ़े बहुत सारे लोगों के, जिन लोगों ने कहा जो इंडिया आ गए, जिनके बच्चे बीमार थे, जिनकी फैमिली में पेरेंट्स बीमार थे, जिनकी वाइफ बीमार थी, जिनकी डिलीवरी थी, इस तरह के बहुत सारे लोग जो है जॉब छोड़ के आ गए। इवन 2 महीने की सैलरी भी नहीं आई है। और इस वक्त में जब उनको सैलरी की ज़रूरत है वो जा सकते थे दुबई, तो उसके बाद में Indian Government ने VISA को एक्सपायर बताते हुए उसको अनुमति नहीं दी है, मतलब उस VISA में आप ट्रैवल नहीं कर सकते हैं। अब आने वाले टाइम पे जबकि Indian Government प्रॉब्लम देखेगी बहुत सारी, आप एम्बेसी में मेल कर सकते हैं और एम्बेसी में मेल करके प्रॉब्लम बता सकते हैं। हो सकता है बहुत सारी प्रॉब्लम्स देखे, सिचुएशन देखे, हालात देखे, तो वो इस फैसिलिटी को जो दुबई ने दी है कि अगर VISA एक्सपायर हो गया है आपका तो भी आप ट्रैवल कर सकते हैं, क्योंकि वो VISA ऑटोमेटिक जो है रिन्यू हो जाएगा। ऑनलाइन ऑटोमेटिक आपका VISA जो एक्सपायर हो वो उसको रिन्यू कर देंगे। लेकिन अब Indian Government को देखना है कि इस तरह की प्रॉब्लम जिनके साथ में सैलरी रुकी हुई थी, जिनके साथ में बीमार थे पेरेंट्स, जिनकी प्रॉब्लम की वजह से लोग घर आ गए थे, इंडिया आ गए थे अपनी कंपनी में छुट्टी लेके, और उसके बाद में अब अगर वो वापस नहीं जा पाते हैं तो उनके पास में बजट जो है वो फाइनेंशियल कंडीशन ख़राब हो जाएगी और इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा। तो आप लोग जो भी हैं इस तरह की प्रॉब्लम झेल रहे हैं, एम्बेसी का नीचे वेबसाइट दे दूंगा मैं, वेबसाइट पे जाके अपना फीडबैक भी दें और वहां पे जाके मेल भी लिख दें। और एम्बेसी का आपके पास अगर इंडियन एम्बेसी का नंबर नहीं है तो आप ट्विटर में जाके भी देख सकते हैं, नहीं तो मैं इंडियन एम्बेसी का नंबर भी नीचे दे, दे देता हूं। हालांकि मैंने पहले भी वीडियो बनाया था तो उसमें दिया था, तो नंबर पर कॉल करके और वहाँ पर भी पता कर सकते हैं आप, वहाँ पर भी अपना फीडबैक लिखा सकते हैं। हो सकता है बहुत सारे लोगों की जब प्रॉब्लम जाएगी एक साथ में तो वो इस प्रॉब्लम का मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स कुछ सोल्यूशन निकाले। तो दोस्तों ये बहुत ही बुरी खबर है। हालांकि दुबई में पूरी तरीके से इस टाइम पे लॉकडाउन खोलने की प्लानिंग हो चुकी है, पूरी तरीके से ऑलमोस्ट लॉकडाउन खुल गया है, जो नहीं खुला है वो इसी मंथ में लगभग लगभग कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि दुबई ने अब पूरी तरीके से अपनी इकॉनमी को आ, वापस लाने के लिए और इकॉनमी को ग्रो करने के लिए बीड़ा उठा लिया है। कहीं ना कहीं वो लॉकडाउन करके और काम नहीं रोक सकती, इसलिए जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उनका पालन करके पूरी तरीके से लॉकडाउन को खोला जाएगा और वहाँ पे काम स्टार्ट हो जाएगा। तो फिलहाल अभी हमारे पास में ये जानकारी थी। आपको मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आज आप जो है एम्बेसी में, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स में मेल करें, रिक्वेस्ट डालें, कॉल करें और इस तरह की कॉल्स और मेल्स जाएंगी तो हो सकता है आपकी रिक्वेस्ट पे कोई कार्रवाई की जाए और आपका जो एक्सपायर VISA है जिसको UAE GOVERNMENT ने अप्रूव कर दिया है, वो वैलिड VISA में कन्वर्ट कर दिया है, हो सकता है इस VISA में आपकी जाने की अनुमति मिल जाए। तो दोस्तों चलिए मैं आपको अगले बहुत सारे वीडियोस और अपडेट लेके आता रहूँगा। फिलहाल चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और शेयर कर दें दोस्तों में, ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल जाए, और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। चलिए मिलता हूं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए ध्यान रखें अपना, टेक केयर, जय हिंद।